कि सर्मान जो गुरुस्वारे हूं वाहिगुरुजी का शाल्सा वाहिगुरुजी की नभी चिक मिश्री का लई लोदे आना वलोग एसमसी गुरुमुट क्लास युए से विच आप सारे अनुजी आया सारे अंदर स्वाज़त है हार सैटर्डेस निचरवार असी पत्यासिक जाफ फिलोस्विकल और विश्यान दे उत्ते नमे बला रहे अनुबला के आप जी देनाल साज़ पहुंदे हाँ आज साड़ेनाल दो विश्यान दोते विचार होएगी एक विशा महारा अरा अनुजी सिंग शेरे पिंजाब दे पते आस्वाइब है जो पच्ची हरीन कौर जी इस पार अनुजा करनेंगे दूतरा विशा साड़ा सिक सभ्याचार ते विद्री मजीट कौर जी साड़ना स जी साड़ पौन गेंगे तो सब पहला मैं बेंती कर रहा है जैए बच्चे हरीन कौर नो आजता जो विशा महारा अरंजी सेंगा है वो रामकर्ण बच्चे हरीन कौर दी वाहिगुरूजी का खाल्सा वाहिगुरूजी की फते अज में आप जी दे सामने शेरे पंजाब महाराजा रंजीत सिंग जी दे बारे विच पुछ विचारां करण जा रही है शेरे पंजाब महाराजा रंजीत सिंग जी जनम सी ओ तेरा नुवंबर श्तारा सो असी विच होया इना दी माता ने इना दा नाम बुद सिंग राख ते उठे उन्हानू पता चलेया कि एक मेरे कार एक पूत दा जनम होया है महारजा रंजीत सिंग जी जदू उठू वापिस आये आके उन्हाने अपने पुत्तर दा नाम बुद सिंग तो रंजीत सिंग राख दिता इदा मतलब रंदी जीत इस जीत नू याद रखन वासते उ महारजा रंजीत सिंग दी जो पड़ाई लिखाई पड़ाई उन्हादी जो उन्हादे पिता महा सिंग ने सरकारी स्कूल देवीच उनू उनानू विद्ध्यादी दात प्रापत होई उनानू कोड सवारी शस्तर विद्ध्या उनाने बड़ी अच्छी तरांते निल्पोन किती महा सेंग ने अपने बेटे नू महाराजा रंजीत सेंग नू अपने नाल जंग जुद्धा मिच लैक के जांदेशन महाराजा रंजीत सिंग दे पिता महा सिंग ने जदू महाराजा रंजीत सिंग नू अपड़े नाल लाएके जांग विच गए ते उना ते उत्ते किसी पठान ने वार कर दिता ते महाराजा रंजीत सिंग ने ऐसी तलवार दा उना ते वार किता कि उना दा गटा लाके रख दिता ए सब देखके महा सिंग जी बहुत खुश होए ते उना ने महाराजा रंजीत सिंग दा एक देखके बहुत खुश होए ते उना ने इस वास्ते बहुत खुशी भी मनाई उना नू अपने पिता, महा सिंग नू अपने पिता महाराजा रंजीर सिंग ते जो दादा जी सन खड़क सिंग उना दा याद आ गया जदू उना ने पठान दे उत्ते वार किता ते महाराजा रंजीत सिंग दी उमर जो सी और दस साल दी सी तुसी खुद ही हिसाब लगा लो एक दस साल दा बच्चा जो के एक सोटी नुवी चंगी तरह फड़ नहीं सकदा ते ओ महाराजा रंजीत सिंग जो योद्धा सी उसने 10 साल दी उमर विच ऐसी तलबार वाजी सिखलिती सी कि उसने उस पठान दा जो की गाटा सी जो एकको ही वार्दनाल ला के सुख दिता ये सब देखके महासिंग जी जो सन ओब बहुत ही खुश होए सन उस्ते बाद महाराजा रंजीत सिंग जी दे पिता दी महासिंग जी जी जो फालत सी थोड़ी तबियद ओ खराक होणी शुरु हो गई तबियत खराख होन्तु बाद उना ने महाराजा रंजीत सिंग ने उना ने अपने पिता दी जोसी ओगद्धी ते विराजमान हो गए उना दी सेहत नाठी खोन करके महा सिंग जोसन ओचलाना कर गए से ठारा सो एक दे विच वसाकी वाले दीन महाराजा रंजीत सिंग जी सन जो ओ तक्त ते उत्ते बैट गए महाराजा रंजीत सिंग जोसन ओ बड़े ही एक बड़े विबेक बुद्धी वाले जोसन ओर राजासन उन्हादा जो माइंड सी जो उन्हादा दिमाग सी बहुत ही तेज दिमाग सी महाराजा रंजीत सिंग जीदा महाराजा रंजीत सिंग जीदे जो उन्हादे पिता दे अकाल चलाने तो बाद उना दी माता राजपोर दे हेट नगरानी हेट उना दा जो जीवन सी ओबती थुना शुरू हो गया उना दी माता दे काल्च लाने तो बाद उना दी सदाक और जो से उना दी अगवाई खरणी शुरू कर दिती महाराणी सदाक और जी ने महाराजा रंजीत सिंग जी थी ठोडे ही दिन मगरों महाराजा रणजीत सिंग जो सन उनाने लहोर दा जो किला सी ओपंगी मिसल को लों पते किता सी जो पंगी मिसल्ज वले सन ओ महाराजा रंजीत सिंग नू लाहौर दा किला जो सी ओ एक जंग युद करके उना कोलों प्रापत करना प्याँ जो वसनीक लहौर गे होंगे गुर्द्वारा डेरा साथ जिते गुरु अर्जन दे महाराज पाश्या जी दी शहीदी होई है और दे सामने ही महाराजा रंजीत सिंग जीदा जो की बहुत बड़ा किला उठे अजे वी जो वेराजमान है क्योंकि आसी पाकिस्तान वीच गे होई हैं आसी अनु बेख्या है उनु देखके एक बड़ा ही अनुबवफ पैदा होंदा है कि 40 साल कैंडी गल है कोई भी आई दिन तक कोई भी जो स्केट सी या कोई भी तुसी कंट्री कर लो किसीने भी आई दिन तक 40 साल दा राज जो ह है वो कायम नहीं किता सिर्फ और सिर्फ महाराजा रंजीत सिंग सन जिनानु शेरे पंजाब के आज आन्दा सी उना ने ए राज कायम किता ओवी पूरे 40 साल तक उना दे राज वीच इसी दे नाल भी कोई वी किसी दे नाल कोई भी मतलब एक किसम दी कोई भी दुरगटना जो है वो नहीं होई सब्तू पहले महाराजा रंजीत सिंग जीदे समय जो की फांसी दी सजा सी वो किसी नू नहीं सुनाई जान दी सी सब्तू पहले जो फांसी दी प्रथा सी उसनों बंद कर दिता गया उस्ते बार फांसी दी सजा और केवल एक मोत दी सजा उसनों हों दी सी जो कि किसी दी ती पैन दी इजद नू पतित करदा सी किसी दी इजद नू लुटदा सी उस ती जेडी सी ओ उसनू फांसी दित्ती जांदी सी सजाय मोत महाराजा रंजीत सिंग दे राजवेच उसते इलावा किसे होर नूर। आजे वी जो कि देली देवीच एक बच्ची दा जदू रेथ होया सी कि सबने बोलया सी कि इना नू फांसी दी सजा दित्ती जावे और उना नू फांसी दी सजा दित्ती भी गई सी लेकिन महाराजा रंजीत सिंग दे वेले महाराजा रंजीत सिंग दे समय सारी परजा अपनी परजाता त्यान डग दे लेकिन आज आज उयोगाल बिल्कुल उल्ट हो गई है आज जो सरकारा हन वो अपने ही कार गरीब नू लुट लुट के अपने ही परवार पर दे हन अपने ही परवार अपने ही कार पर दे हन फिर जो गरीब जनता है वो बचैरी बिना ही बिन ना मतलब ओ मारी गई है इस करके इस करके असी अज भी उस योदे महराजा रंजीत सिंग नूं याद कर दे हां महराजा रंजीत सिंग दा एक ऐसा राज सी जिसते राज विच हर बंदा सुखी सी उसनू कोई प्रॉब्लम नी सी कोई टेक्स नी सी कुछ नी सी अजादो जा सक्दा सी खा सक्दा सी अराम नल हर जगा रह सक्दा सी इत्तू तू तू जा सक्दा सी उनू कोई प्रॉब्लम न एक ऐसा राज सी महाराजा रन्जीत सिंग दा, एवे महाराजा रन्जीत सिंग जी जिसो जो सन ए बड़े ही एक भुबेग बुद्धी वाले इनसान सन उना दा जो काद काठी सी उना दा जो चहरा सी ओ थोड़ा चित्रा टाइप दिखाया जान्दा है तो उना दी जेडी खबी हाग सी ओ जेडी सी थोड़ी जी उदे विच प्रॉब्लम सी उना दे ही किसे सिपाही नू किसी ने पूछ लिता कि बाई जो मैं सुणिया तो अड़ा जेडा महाराजा रंजीत सिंग है उना ने अगू जवाब दिता जी मैं ते आए दिन तकर अपना जड़ा राजा सी महाराजा रंजीत सिंग उसमू में आज दिन तक कदे भी तोण उत्ते चुक्के नहीं वेक्या क्यूंकि साड़े राजे दे मूँते अड़ा नूर सी कि साड़ी कदे हिम्मत नी पही कि असी अपने राजे नू एक मतलब अनू उत्ते वेक सके साड़े राजे दे मूँते अड़ा नूर सी ओर राजा वी सी भुवेक भुद्धी वाला इंसान वी सी परजादी रक्षा करण वाला वी सी और ओ गुरु कारदी साब संबाल रखन वाला वी एक मतलब असी उसनू ए नहीं कह सकते कि ओ एक बहुती को गुरु नी सी ओई काम इंसान सी जो कि अपड़ी परजादी अपड़े राजी दी सब दी जो देखरे करदा सी लहार देविच एक डाकू होया सुन्दर सिंग बड़ा मशूर डाकू सी ओ इतना मशूर डाकू सी कि उस डाकू ने एलान कर दिता सी कि जेड़ा वी शेरे पं पंजाब महाराजा रंजीत सिंग नों पड़के लियावेगा मैं उन्नों लहूर दा अद्धा राजवे दियांगा एक गालजेडी तीन दिन तक चल दी रही तीन दिन तकर उसनों कोई चहल पहल नहीं मिली और उसने के किता उसने अपने जो खूफिया सन उना नों फिर कै दिता के तुसी जगा जगा जाके एक कोस्टर लगा दो कैदो कि जेडा शेरे पंजाब महाराजा रंजीत सिंग नों जिन्दा या मुर्दा पड़के लियावेगा उसनों मैं लहूर दा अधा राज दे देवांगा एक खबर सुनके महाराजा रंजीत सिंग जी ने खुद ही और जो सुन्दर सिंग दाकु सी एनू लोग स्कॉट करते संदे जेडा सी पठाणा कोलों जेडा सी और सब कुछ लुटके गरीपा मिच बंड़ता सी सुन्दर सिंग भी सिक्उक सिर्दार सी पोड़ी देः दे बाद पता चल गया कि जो सुन्दर सिंग है ओ किसी पिंड दे विच रहंदा है लहौर दे जंगला मिच उना ने के किता उना ने पिंड दे विच जाके उना ने सुन्दर सिंग दे नाल उना दी चपट हो गई चपट होने तो बाद ही उना ने की किता ऐसा तलवार दा वार किता जो सुन्दर सिंग सन ओ जमीन दे थले डिगवए जमीन द मूरे डिगणे तो बाद उना ने उनानू मारया नहीं सबू उनानू पड़के गल ना ला लिता सुन्दर सिंग मांदे वीच बड़ा है राण सी कि के हो जा बंदा है जिनने मेरे ते तलवार दा वार भी किता मैं खले जमीन दिगवी गया पर उन्ने फिर वे मैंनू तो उन्दू फड़के अपड़े गले ना ला लिता ए सोच जेडी सी सुन्दर सिंग सोचदारे हा माहराजा रंजीत सिंग ने सुन्दर सिंग नू ए नहीं दसेया कि में ही शेरे पंजाब माहराजा रंजीत सिंग हा उनाने सगू एदा किता कि जो उना दे नाल खूपी सपाही आयसन उनाने उनानू कैय रिता कि तुसी मेहल क्यांJam पुझके उनाने जीओं जीओं उद्रिवार विच पुझक दे गयए ते त्यों त्यों अगों जेड़े सिपाही सन उना दे और पिछेवल हों देगे महाराजा रंजीत सिंग जदू तक्त देखो अलपुझे ते उनने क्या सुन्दर सिंग ए मेरा तक्त है मैं ही महाराजा रंजीत सिंग शेरे पंजाब हाँ तक मैंनो पहले ही मिल छुका है यह तो मैंनो पहले ही लब गया है लेकिन तू अपनी गालतों ना मुकर मुकर नहीं है और उनाने सुन्दर सिंग नुं फिर अपने कोल ही जोसी sand रारा जिता मुखिय स्थापित कर देता उनाने सुन्दर सिंग जो सण ओ एक बड़े ही है रांद सण क्योंकि उन्हानू क्या ग्या सी रंजीत सिंग इस तरह है उस तरह है इस करके जदू ओ महाराजा रंजीत सिंग नू मिल गए उन्हानू पता चल गया एक राजा एक शेरे पंजाब महाराजा रंजीत सिंग के हो जबंदा है उनाने सुन्दर सिंग नू कोड़ सवार्दा मुख्य अस्थापत कर गए। इसी तरह ही महाराजा रंजीत सिंग जदू मुल्तान दी जंगवल गए तो जान्दे जान्दे उनानू रहा देविच हनेरा हो गया। श्रामा पैगिया जो रंजीत सिंग्सन ओ अगे तक जानी सक देशन। इस्ते उपरंथ की होया कि उनाने देख्या कि एक कच्चा जाको था जिदे अंदरू थोड़ा थोड़ा दीवे वली रोश्नी लब रही है। ते उनाने की किता। उनाने बुआ खोलेया कि खोल के अंद गुरु ग्रंथ साहिं माराजी दा परकाश होया है। इत्थे जो है इत्थे मैं ग्रंथी हैं मैं सेवा करता ह। मेरी एक गल नोट कर लएनी जी। माफी भी देदेनी। अजकल जेड़े गुरु कार दे गुरु ग्रंथी साहिब आननना असी उनानु बहुता जो है वो दर धन्य सब्सक्राइब नुकभादा व्जीर विज्डी करने फोग्र्ण चानु उसनों इज्फत मान देना चेदा है जो कि ये सी लोग अजकल देन दें नहीं जो सिध्वी टेट फॉरवड गाल ज मोट कर दें हां तो कहंं कि पार्ट पांज मिट अलेट हो गया 10 मिट की हो ग डिता आज तुसी एक कारदिता आज तुसी ओक आ सिक गुरु कार्दे जो घ्रंती जो किरतनी सहवन असी उन्हानु नुमी बख्षते असी मुड़ के वनादी लगता क्येच देयां कि तुसी एद्दा कार दिता तानु एद्दा करना चेदा सी पर महराजा रंजीर सिंह जो स ओन गुरुकार्दे गुरु ग्रंती साय बानाउनु किरतिनी साय बानाउनु ते गुरुकार्दे सारे सेवकानु बड़ा ही मान बख्ष देसन। उना ने के किता उना ने ग्रंथी साहबाननू किया कि खालसा जी तुसी मेरी अर्दास करो मैं मुल्तान दी जंग लड़ननू जा रहे आहां पते प्रापत हो जित प्रापत होई मैं जितनू साजित दी खुशी सार्या नू हुन दी है जान लग पे पाई साब ने अर्दास सोद दिती फिर जदू शेरे पंजाब महाराजा रंजीत सिंग जी जदू वापस परते उना ने वेख्या कि फिर उसी जगह आके महाराजा रंजीत सिंग जी जोसन वापस आ गए आंद्या होया फिर उसी कच्चे कोठे विच देख्या कि रात हो गई है आज मैं फिर थे वसेरागार लंदा हां ते ओ भुवा खटवा के अंदर गे कैंदे बजुर्गो ठीक हो तुसी मैं जांग जित गया हां गुण तसो तुसी की कहन दे हो की सेवा मंग दे हो की लेना चांदे हो मैंनू दास देओ गरंथी साहिबान ने एकको ही वारी उच्ची आवाज इच किया रंजीत सिंगा जबान संबाल के गल कर काल तु मंगता से अज तु देन वाला कित्टों हो गया है काल तु मंगता से काल तु गुरू अगे चोली अर्डड के कह रहा से कि अर्दास करो मेरी जित प्रापत हो जाए ते आज तू कहा रहा है कि तव गुरु नो कहा रहा है कि दसो तनू की चेदा है रंजीत सिंग जी ने उसी टाइम अपने गाल विच पला पाके उसी टाइम सिंग पोल माक्नी मंगी गुरु का अर्दे विच अर्दास हो दी कि महाराज मैंनू खिमा कर दो पाई साब तूसी अर्दास करो कि गुरु माराज मैंनू बक्ष देन मेरे को नो गल्ती हो गई है उस्ते बाद महाराजा रंजीत सिंग जोसी उत्थू मुड के अपने जोसी अपने तक्ते लाहौर वाल पहुंच गए उत्थे ही थोड़े दिन दे बाद उन्हानू पता चलिया कि जो की चमकोर साहब देविच जो चाली सिंगा देनाल दस हजार मुगल्दा सामना होया सी उन्हानू पता चलिया कि उत्थे मेरे गुरु गोबिन सिंग महाराजी ने जो संगत सिंग नू कलगी पुआई सी ओ आज दिल्ली दे उन्हान दे पड़पोत्रे दे कोल जो है ओ पेई हुई है उनने जो पड़ पोत्रे दा नाम सी ओ पाग सिंग आनदा है गुरू गोबिन सिंग महराज जदू चाली सिंगां दे नाल चमकोर दी गड़ी विच सन्थ ते चमकोर दी गड़ी विच गुरू गोबिन सिंग महराज दे उपर एक मुसलमान पीर ने दो लाइना लिखिया उसने क्या हिंद में एक तीरत है यातरा के लिए जहां बाप ने कटाए बेटे खुदा के लिए उस मुसलमान ने क्या हिंद में पूरे हिंदोस्तान दे विच हिंद में एक तीरत है यातरा के लिए जहां बाप ने कटाए बेटे खुदा के लिए महाराजा रणजीत सिंग नू पता चल गया सी जो संगत सिंग दे पाड़ कोतरे पाग सिंग हन ए जो कलगी है उना दे कोल है उना ने बड़े ही मान देना दिली जाके उना नू बड़ी एक बैंती किती निमरता सेहर की ए कलगी तुसी मेनू दे दियो जो कि सब्तु मेंगा सोदा महाराजा रंजीत सिंग ने उस समय किता सी पाग सिंग देनाल जो कि संगत सिंग दे उस समय पढ़ पोत्रे कहलारे सन उना कुलू महाराजा रंजीत सिंग ने गुरु गोबिन सिंग जी महाराजी दी जो कलगी सी ओ लियाक के लहोर दे दरबार विच सबतु उपपर जिसे महाराजा रंजीत सिंग गुरु गरन साहजी दा परकाश कर दे सन उत्थे ही गुरु गोबिन सिंग महाराज ने ओ कलगी नो चुक के मथे नाज जरूर लगांदे से जरूर लगांदे संक्यांदे उस कलगी नो इन्हीं महांता सी के उस समय एक लख पच्ची हजार पे दी उन्हाने सब तुम्हेंगी चीज खरीदी सी ओ कलगी महाराजा रंजीत सिंग जो शेरे पंजाब जिनानू असी शेरे पंजाब महाराजा रंजीत सिंग कैंदे हाँ उन्हाने इक उन्हाने जो सी अम्रिच सर दी जंग उनने हर जगा उनने कश्मीर तिबब्त लाहोर अम्रित सर इक सिर्फ अम्रित सर ची जड़ा उनने उनने क्या सी कि मैं हर जगा जितलिती है कांगड़ा तिबबत कश्मीर पंजोखड पिशावर हर जगा उन्हाने क्या सी जो अम्रत सर में जितना है एमें जंग दे नाल नहीं जितना अम्रत सर में जंग दे नाल नहीं जितना एमें शांती परवाबना उन्हाने अम्रत सर नूफ चारो तरफ के राप पाल इता सी लेकिन जांग वस्ते माहराजा रंजीत सिंग बिल्कूल वी त्यार नहीं से, कि में जांग ना जितना है, जो उदर दे मुख्या उस्तेम गुलाब सिंग पंगी मिसल वाले से, उना दे जेडे सिपाही से, ओ लड़न वस्ते त्यार से, लेकिन कुदरत प्रमातमा दी कोई काय प्रमातमा दे कोई शुक्राना कहलो कि उस समय जो सी गुलाब सिंग पंगी जो सन उना दी शराब पीपी के मौत हो गई, उना दी मौत दे बाद उना दे जो सिपाही सन उना ने ओ बगावत दे उपर उतर आये सन, लेकिन जो उस समय शेरे पंजाब महराजा रंजीत सिंग मगशीख भी तुमशी ने कहती था सी कि मैं जो है और लडाई करके मौन। अम्रित सरते जित प्रापत नहीं करनी, मैं शांत ववस्ता नाल अम्रित सर वे जित प्रापत करनी हैं, उना ने उस टाइम जो अकाल तक साहिब दे जो जठेदार अकाली पूला सिंग जी सन उना दे नाल सला समझोता कर लिता, अकाली पूला सिंग जी ने जी सी जो सारे ही जो सपाहिस देन गुलाब सिंग जी दे उना दे नाल पंगी मिसल दे जो सारे कठे हो एसन सिपाही उना नाल उनानू कै के माराजा रंजीत सिंग नू शांत ववस्ता दे नाल जो सी गा वो अमरत सर्दावी इलाका जो सी उनानू दे दिता गया और महाराजा रंजीत सिंग जी ने इस तरह जो सी अमरिद सर्दे उपरवी कबजा कर लिता सी मतलब अमरिद सर्दे उन्हाने जो सी अमरिद सर्णू उन्हाने पहली क्या दिता सी कि इस अम्रिद सर्णु में लडाई या जंग करके नहीं जितना चांदा इसनु में बिल्कुल पूरी शांथ ववस्तानाल जितना चांदा हाँ तबियत जोसी ओ ली-हली खर्याब होनी शुरू हो गई ओननू दोरे पैने शुरू हो गई उदे उपरंथ उन्हाने एक दिन दिवान से जाके खड़क सिंगनु जो सी कह दिता कि इसनों तेलक लगा दित देओ और इदी गवाही दे हेड जो है और सब कुछ होएगा गल सोचन वाली है शेरी पंजाब महाराजा रंजीत सिंगनु जो खूफिया सन जो उना दे अंदर ही काम कार रहे सन डोग्रेया ने जो एक डोग्रे सन इना ने साडेनाल बुरा किता इना ने अपना नीच पंदसेया इना ने साडेनाल बेमानी किती अज वी इन डोग्रेया ने साडेनाल बेमानी करके उस समेवी महाराजा रंजीत सिंगनु जो उना दी लियाया होईया इस्त्रिया सन उनाने महाराजा रंजीत सिंगनु थोड़ा थोड़ा करके खाने दे विच जहर देना शुरू कर दिता जिदे उप्रंत महाराजा रंज दोगरया ने जो दासियां सग्यं जोडोरा नहीं डोगरया ने उस vak है ओ दोगरयाँ ने उस टाइम उनुंआ नों सद्धया से जो महाराजा शेरेप पंजाब महाराजा रंजीत सिंग नू थोड़ा थोड़ा करके जहर दें दियां सन उना ने की किता दोग्रेया ने उना महाराजा रंजीत सिंग नाल उ सती नहीं हो यां सन उना नू कतल करके महाराजा रंजीत सिंग नाल लागविच सूट दिता गया और क् सब्सक्राइब कि अगर इना ने अपना मूँ खोल दिता ते जो असी कम किता है वो सब नू पता चल जाएगा दोग्रिया ने जो महाराजा रंजीत सिंग्जी दे नाल उनी ही ओरता नू जो उनारी खरीदियां गें दास्नियां सब्सक्राइब आज आज दे समय आज दे समय महाराजा रंजीत सिंग नहीं पैदा हो सब्सक्राइब क्योंकि साढ़े बच्चे गुर्द्वारस है भी निचानदे नौ जवान मुंडे सिरफ असी पैयां दी लत्तां कि चिदियां पाईसा बिद्दा करगे पाईसा बुद्दा करगे शामी गुरु करामिच जाओ दो यह तीन भजूर्ग बैठे हुष जो पंजाब देब इच जाओ जो दादे दादाजी होंदें कारदे बजूरु होंदें उन्ना दी दाडियां मुझालव दियां ते जो पोत्री पोत्रे दोत्रा दोत्री होंदें ऑब सिर्थू केस उन्हा दे क किते काली फूला सिंग पैदा होने, किते मार शेर पंजाब मार आजा रंजीर सिंग पैदा हो गया, कितो पैदा होने, इस करके मैंनू पृतम सिंग का सद्दियां कुछ तरह यादां दिया ना, कैनन अनक दा अजली नशा, बुक्की पिलाउन वाले या, चिमनियां आज कोम तेरी नू कैई बीमारी हैं, तेरे मासूम बच्चेयां दा, आज खूण गिर्वी रख के, इस सेवकां दी कौम, आज मंग दिये जथे दारियां, दुश्मनां ते की गिला सी, पात शाहां दे पात शाहा, वेज दितियां, तेरे सर्दाराने, खुद सर्दारियां, अज व पहली वार में विशा किता है, मैं कदे बोली नहीं, आज पहली वार बोली आ, आप सब जी विशा कर देया होएं, एक नहीं, अन्नेका ही परकार दियां, पुला, गल्तियां हो गियां, गुरु माराज समरत बक्षन, आप संकता बक्षन योग हो, पते दी सांज पाउजी, वाहे गुरुजी का खालynnवा वाहे गुरुजी की पतेच। वाहे गुरुजी का खाल्साइन वाहे गुरुजी पतेच। अच्छी बह dulu कि छो पेs मतनले हैं। कई सची तो गैरहां दे जावरी पंजे ancerाषि गुटी होई। ते समय समय ते हमला वर उनों लुटी हुजी मिजावदी मिद्धी मिद्धूली तर्थी जड़ा उस विले क्या जन्दा सी इंख़दा बीता लाहे दा बाकी आहमिद शाहे दा उस मिजावदी तर्थी नू उना गैरा दे पंजे तो कड़ के जार करौन वाला इस उर्मा हमने खुशहाली नू परतान वाले हिंदू, सिख, मुसल्मान सारे आंदे दिलां दे राज करन वाला इस बादशाय दिनों सी शेरे पंजाब दे नाल नाल याद कर दे हां महरा रंजीश सिंग उदे आसमारे आपा विचारां कर दे सांज कर दे ती हरीन कौर्दी ने साठे महरा रंजीश सिंग दे तो आखरी समा उदा है उन्हें गाले पीसी खालसा जी जाबदा है कि मेरा हुन अंत समा आगया है मेरा दे तो अड़ा हुन कुछ दिना दा ही मिला है करतार दा पाना ही ही हो है इसे कि सर्च को नहीं सानों बंदा है मेरी खाश है मेरा सन्या है कि जस ताकते नाल के सल्टन नो अपाने अकाली जी नलुआ जी और नेक सूर्विरा ने अपना खून डोल के ते अपनी तकड़ी तरल्वी मेंद ते करुमानी दे नाल देनों काइम किता है उसरों के ते कमजोर ना हो देना उन्हों नाश ना हो जोना विखना कि ते खुड़ दा शकार हो कि गुंड़ गान शकार ना बंड़ाना जाना गारी नहीं चाला तो हमीशा साथ ना रहना जाथी मैनू जेंद जान तो प्यारी है तो काल मुवदी मेर ते तो आडिया बहाँना मैं पंजाब नू प्रदीसी राइडे जूलेज चुकडिया, एक किसे नी तोओं उते मुड़, एक किसे पंजाब नी तोओं ते मुड़ क्यूरामी दा जोना ना पहे जाए, जिए मेरे उपर पेर जिड़े हम दुझे पैर जदों पंजाब नी तर तीनों लिताड़ के, जिस मेरे नहीं बड़ा दुखदाई हो गएगा, ब हर इंसान दे जीवन दे दूपक हुंदे हम, एक पॉस्टव एक नेग्टव हुंदा है, तो पॉस्टव गालनों असी लागे चलिए ते महाराज दे आसे विच्छों असी बहुत गुश्चक सख़दे हां, जैने काबलों के नदा आपको लाए के लदाओं ले लदाख तक सि सब्सक्राइब करें, जैने काबलों के नदा आर्वे लाके दे विच्छ याद करिये, बहुत बहुत तन्वाजी बच्ची हरीन को अरदी आप जी ना, आप जी ने ए अज्वा विशा साधना सांजा कीता है, होना सी तुझे विशे दिए